शिव को नीलकंट क्यों कहा जाता है? अमरित पाने की इच्छा से जब देव दानाव बड़े जोशी वेग से समुद्र मन्थन कर रहे थे तभी ही समुद्र से काल कूठ नाम का भयानक विश निकला विश की अगनी से दसों दिशाएं जलने लगी समस्त प्राणियों में हाहाकार मच गया देवता और दैत्यों सहित रिशी मुने मनुष्य गंधर्व यक्षादी उस विश की गर्मी से जलने लगे देवताओं के प्रात्ना पर भगवान शेव विश्पान के लिए तयार हो गए अरहर शंकर जय जय शंकर अरहर शंकर जय जय शंकर अरहर शंकर अरहर शंकर जय जय शंकर अरहर शंकर उन्होंने विश्प को हथेलियों में भरा और भगवाल विष्णु का स्मर्ण कर उसे पी गड़े भगवाल विष्णु अपने भक्तों के संकट हर ले दे उन्होंने विष्ण को शिव के कंठ में ही रोक दिया और उसका प्रभाव खत्म कर दिया विष्ण के कारव भगवान शिव का कंठ नीला पागाया और वे संसार में नील कंठ के नाम से प्रसिद्ध हो गए ओम नमाशिवार, ओम नमाशिवार, ओम नमाशिवार प्रसिछार प्रसिर्ण कर दिया दिया झाल